हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एलोवेरा के बारे में बताऊंगी कि एलोवेरा को हम छोटा सा पौधा ला करके अगर अगर हम अगर अपने घर पे लगाएं तो हमें बहुत ही इस एलोवेरा से लाभ मिलता है। और जैसे हम एक पौधा लगा लेते हैं तो देखो सारा ही ये गमला है, कितना ही बड़ा हो चाहे वो भर जाता है एलोवेरा से। तो फ्रेंड्स, एलोवेरा हमारे हर घर में होना चाहिए। ये एक आयुर्वेदिक औषधि है और इससे अपने चेहरे पे भी लगाया जाता है और बालों पे भी लगाया जाता है। ये बहुत ही अच्छा होता है और इसकी जो ज़्यादा ये बड़ी बड़ी जो पत्तियाँ हो जाती हैं, इनकी हम सब्ज़ी भी बनाते हैं। सब्ज़ी बहुत ही इसकी स्वादिष्ट बनती है। और हम देखो, पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें आपको मैंने दिखाया था छोटे छोटे ये बेबी इसके प्लांट थे और वो मैंने लगाए थे, कितने बड़े बड़े हो गए हैं। तो इस तरह से आप एलोवेरा को कहीं भी किसी भी पोट में लगा सकते हैं और बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं और ये ईजिली ही लग जाते हैं। और ये एलोवेरा अपने हर घर में होना चाहिए। और ये देखो थैलियों में जो मैंने लगाया था, आपको दिखाया था, तो कितने बड़े बड़े ये पौधे हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आप ये एलोवेरा अपने घर में ज़रूर लगाएं और मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जो नए मेरे चैनल पे जो वीडियो देख रहे हैं, ये जो ये वो थैली होती है, जो अपने गट्टे की जो थैली बनाई हुई होती है, इसमें भी देखो ये कितना सारा लग जाता है। और इसमें सिर्फ मैंने मिट्टी में गोबर खाद मिलाई है और कुछ नहीं है। और ये देखो छोटा सा गमला है और कितने इसमें दस पंद्रह लगभग इसमें ये पौधे बन गए हैं, वो बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। तो इसकी हम <clears throat> सब।